हेलो गाइस, वेलकम बैक तो मैं चैनल, आज किस वीडियो में देखने वाला MSC, फास समेश्टर एग्जामिनेशन दिसमबर दोजार तेज का पेपर देखेंगे ठीक है, इससे पहले जो है, मैंने 2022 वगरे के पेपर भी अपलोट कर रहा है, और जो है, ये जुलोजी का फोर्थ पेपर है, बाकि थार्ड पेपर, फर्स्ट पेपर, सेकेंड पेपर, इस सारे पेपर मैंने अपलोट कर दिया है, आप हमारे चैनल पर चले जाएगा, और MSC फ सारी वीडियोस आप देख सकते हैं, तो फोर्थ सेमेश्टर का, सौरी, फ़र्स सेमेश्टर का है, फोर्थ पेपर, बायो मॉलिकुलर एंड इस टेक्स्टरल बायोजी का एक कोस्टन पेपर है, किस प्रकार आता है, देख लेंगे हैं, पासिंग कितना है, वो भे आंगे इ और आभी तक की जिस भी बंदु ने सस्क्राइब नहीं किया, तो फिलिस सस्क्राइब कीजिए इस चैनल को, नीचे आप कमेंट करके जरूर बताएगा कि आप किस यूनिवर्सिटी से हैं, ताकि आपके यूनिवर्सिटी के कोस्टन पेपर भी हम अपलोड कर पाएं, ठीक सस्क्राइब कर लेना है, बाकि सेकेंड, थार्ड, फोर्स, सभी सेमस्टर कोस्टन पेपर इस चैनल पर आपको मिलेंगे, तो चलिए वीडियो हम यहाँ पर देखते हैं, एमसी फर्स सेमस्टर का है, तो देख लेते हैं, चूकि यहाँ पर तीन घंटे का समय दिया हुआ है बई, 40 अंका पीपर है, हो सकता है, आपकी युनिवर्सिटी में यही पीपर 80 अंका होता हो, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, अंक पर आपको नहीं जाना है, अंक तो कम जादा होते रहते हैं, हो सकता है, दो अंके फ्रस्न, आपकी युनिवर्सिटी में 5 अंके बनते हो दस अंके बनते हो या सव अंक, हजार अंक किसी के बनते हो क्या फरक है ठीक है कोस्टनों को आपको देखना है इस युणिवर्शिटी में क्या होता है पांच विकल्प देख विकल्प मतलब जो है पूछे जाते हैं चुकि प्रत्य विकल्प जो है एक एक अंक का होता है ठीक भी आंगे competition में आपको विकल्फ अगेरा की तैयारी करना है तो इनके जो है correct answer भी आप बता सकते हैं पहला विकल्फ है सबसे सरल amino acid है सबसे सरल amino acid है क्या है glycine, alanine, aspargine और tyrosine correct answer बताना है हमें नीचे comment करके दूसरा यहाँ पर जो विकल्फ है dna, decundalit जो सनरचना होती है उसका व्यास कितना होता है 2.4 anga strong अगला जो विकल्फ है वो देख लेते हैं 3.4 anga strong गलेक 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 गान वो प्रोक सभी ठीक है अब यहाँ पर जो next विकल्फ की और यहाँ पर next विकल्फ क्योंकि तीसरा विकल्फ है तीसरा विकल्फ के बाद विकल्फ का कोई पता नहीं है सीधा यहाँ पर question answer question answer ही हमें यहाँ पर देख लेते हैं कोई नहीं है section B के यहां पर बात आती तो पांच अंग के प्रस्न है यहां पर जाते हैं तो किस प्रकार के आते हैं तो देख लेंगे first unit से शॉट joke ए रिख़ें पर पर संचिप में टिपड़ी लिखें तो भई pH पर टिपड़ी लिखें इस टाइब की कोस्टन तयार कर लेना है राइट आशाट नॉट और पी एच अथवे कहां पर बात आती है अथवे प्रसन पूछाए क्या जेव पधार पर संचिप में टिपड़ी लिखें एस टाइब की कोस्टनों को लिखकर तयार कर लेना है इन कोस्टनों को आप लिख लीजे या टिकमार कर लीजे सिलेबस में तीसरह आपर डिने की दियुकुंडलिस संरचना का नामां की चित्र बनाई एं आपको जो है जूलोजी है या बॉटमी ओ आपको आवसकता नसाद चित्र जरूर बदाना है क्योंकि इन्हे जो है इंपोर्टेंट ही हो जाता है जूलोजी में तो चित्र आपको अवस्य बनाना है अत्वी किया आपर बात आती है तो RNA किस संद्रस्णा समझाइे explain structure of RNA तीसरे यूनिट से आपर प्रस्ण step के पूछते हैं glycolysis को समझाए explain glycolysis अत्वे क्या आपर बात आती है अत्वे में glyconeogenesis पर टिपली लिखे next प्रस्ण है चलकि कहां से चौथा पाच्वा नमबर का प्रस्ण आना चाहिए पाच्वा प्रस्ण एक मिनट पाच्वा प्रस्ण तो हमारा है नहीं है पाच यूनिट से PDF गायब है तो हम याँ पर next question है याँ पर देखने वाले है चूँकि section सीख की याँ पर बात आती तो पाच पाच अंग के पूछे जाते हैं प्रस्ण है ठीक है देरगुत्री प्रस्ण है तो देखेंगे पाच अंग के प्रस्ण के लिए देरगुत्री के लिए जो है फर्स्ट यूनिट से प्रस्ण इस प्रकार के बनते हैं नूकलो टाइट का वर्णन कीजे explain नूकलो टाइट अथेमें प्रस्ण है नेनो पार्टिकल का विश्टार से वर्णन कीजे describe नेनो पार्टिकल in detail ठीक है अगले हाँ पर जो प्रस्ण है आठवे नम्मर का वो हम यहाँ पर देखेंगे चुकि यूनिट से दूसरे यूनिट से हैं पाच अंग के लिए जीन अभियत्ति में आरेने की भूमी का समझाईए explain role of आरेने इन जीन एक्सप्रेशन अठवे में बात करें तो अठवे में डी एने प्रतिकेति को समझाईए explain डी एने रिप्लिकेशन इकाई तीसरा से आप प्रस्ण आपके बनते है आक्सिडेटिव फास्पोर रिलेशन को समझाईए explain oxidative फास्पोर रिलेशन अठवे में प्रस्ण इस टाइप के बनते है वसी अमलों के बीटा आक्सिकराण की प्रकीरिया का वर्णन कीजिए अब वहीं चौते योनिट से आजाते है ठीक है चौते योनिट से प्रस्ण ई किस टाइप के बनते है पाचे योनिट से प्रस्ण है च्पाच अग के लिए एंजाइम की नाम पद्धती एवां वर्गिकरन का वर्णन कीजिए डिस्क्राइब दा नॉमेन कल्चर एंड क्लासिफिकेशन आप एंजाइम अथिमें प्रस्ण है एंजाइम प्रतिकिरिया के नीमन का वर्णन कीजिए describe the regulation of enzyme reaction कीगा तो भई ये इस type की question आपके आते हैं त्यार आपको कर लेना है चैनल पर नए हैं तो subscribe कर लेना है जिस भी सखाबंदू ने subscribe नहीं किया तो subscribe करके एक like कीजेगा एक comment करके बताने है आप किस university से हैं ताकि आपके university के proper question paper हम upload कर पाएं और इस्क्रीन पर आपको दिख रही होगी MSC Geology की वीडियो तो आप क्लिक करके देख भी सकते हैं वहाँ पर ठीक है बाकी आज किस वीडियो में इतने ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर थैंक्स पर वाचिंग बाए